दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है। NIFTY के चार्ट पर चलते हैं। देखिए कल मैंने आपको जो एनालिसिस करके दिया था, मार्केट ने आज उसी को पूरी तरह से रिस्पेक्ट किया। जो लोग लगातार इस सीरीज को देख रहे हैं उनको हमने साफ-साफ कहा था कि अगर मार्केट, ये देखिए ये हमारी 9:15 की पहली कैंडल है, राइट। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर खुलता है या इस लेवल के नीचे खुलता है और ऊपर आता है तो यहाँ पर एक बाई बनता है और टारगेट आपका रहेगा ये वाला, ठीक है ना। तो <clears throat> आज मार्केट ने क्या किया उसको समझने की कोशिश करिए। मार्केट में आज जो मूवमेंट हुआ है वो बिल्कुल स्लो एंड स्टीडी मूवमेंट हुआ है। मार्केट यहाँ पर ओपन होने के बाद, नीचे ओपन होने के बाद यहाँ पर इसने क्लोजिंग दिया, ये स्विंग हाई बनाया, स्विंग लो बनाया, स्विंग हाई बनाया, स्विंग लो बनाया और मार्केट ने यहाँ पर क्लोजिंग दे दी। मार्केट ने ये डबल बॉटम बनाया और जब ये डबल बॉटम मार्केट बनाता है और उसके बाद लास्ट वाली रेड कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो मार्केट में डायरेक्शन उसी दिशा में होता है जिस दिशा में मार्केट मूव कर रहा है। तो मार्केट में आज भी NIFTY BANKNIFTY के कंपैरिजन में स्ट्रांग थी और NIFTY शुरू से ही धीरे-धीरे ऊपर की तरफ मूव कर रही थी, लेकिन BANKNIFTY में बार-बार झटके लग रहे थे। कोई नहीं, अभी मार्केट जो हमने लाइन ड्रॉ करके रखी है, ये, ये जो 15,800 का लेवल है, मंथली चार्ट पर मंथली एक्सपायरी में जो ओपन इंटरेस्ट है, सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट 15,800 पर बना हुआ, राइट। अब देखिए मैं ओपन इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट भी आपको समझा दूं। 15,800 पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, 15,800 पर जो ओपन इंटरेस्ट है वो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। अब इसका मतलब ये कतई नहीं होता कि यहाँ ये टूटेगा नहीं। अभी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, BANKNIFTY में 35,000 पे सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट था, लेकिन 35,000 टूटा ना। जब टूटता है तो मार्केट तेजी से उस डायरेक्शन में निकलता है, क्योंकि जैसे अगर मान लो 15,800 टूटेगा तो 15,800 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, इन लोगों ने एक स्टॉप लॉस लगा के रखा होगा। अगर मार्केट 15,800 तक आता है तो उनके स्टॉप लॉस ट्रिगर होते हैं तेजी से और मार्केट उतनी ही तेजी से उसी डायरेक्शन में और चला जाता है।
तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब देखिए कल के लिए सिनारियो क्या हो सकता है। मार्केट ने इस जगह क्लोजिंग दी है, ये, ये यहाँ से एक बार मार्केट ने रिजेक्शन लिया, दो बार रिजेक्शन लिया, तीन बार, चार बार, पांच बार, इस जगह मार्केट को क्रॉस करने में बड़ी दिक्कत आ रही है, राइट। उसके अलावा ये एक इसका सपोर्ट बना ही हुआ है, मार्केट नीचे आया था, यहाँ पर भी इसका सपोर्ट है। कल के लिए क्या सिचुएशन है, <clears throat> अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो डेफिनेटली यहाँ पर अगर खुलेगा एक सेलिंग प्रेशर निश्चित रूप से आएगा और यहाँ पे आप इसको सेल कर सकते हो, टारगेट आपका ये वाला रहे। अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो आपका ये वाला लेवल सपोर्ट की तरह काम करेगा, ये लेवल सपोर्ट की तरह काम करेगा, यहां से आप बाई कर सकते हो और टारगेट आपका ये रहेगा, ठीक है। तो आपको वेट एंड वॉच वाली कंडीशन रखना चाहिए। मार्केट को या तो आप रेजिस्टेंस पे सेल करो, क्या कर सकते हो, मार्केट को रेजिस्टेंस पे सेल कर सकते हो या फिर सपोर्ट पर बाई कर सकते हो। ये चीज आप ध्यान रखो, ठीक है ना। तो जब भी मार्केट रेजिस्टेंस पे आए आप सेल करो, सपोर्ट पर आए आप बाई करो। अगर रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है वॉल्यूम के साथ, नीचे आप वॉल्यूम देख लीजिए, यहाँ पे वॉल्यूम लगा लीजिए, वॉल्यूम के साथ ब्रेक करता है तो यहाँ पर एक बाई बनता है, वॉल्यूम के साथ सपोर्ट को ब्रेक करता है तो यहाँ पर एक सेल बनता है। तो धीरे-धीरे मार्केट में जो कल शार्प सेलिंग आई थी, ये वाली, ये शार्प सेलिंग प्रॉफिट बुकिंग की थी। ये किसकी थी? प्रॉफिट बुकिंग की शार्प सेलिंग थी। यहाँ पे एक किसी इन्वेस्टर ने प्रॉफिट बुक किया था, ठीक है ना। तो जो प्रॉफिट बुक किया उसको मार्केट ने आज रिकवर कर लिया और नीचे से फ्रेश बाइंग आई है। इसको आप क्या कहेंगे? Fresh buying. और जब फ्रेश बाइंग आती है तो मार्केट एक दिन में गिरता नहीं है, मार्केट धीरे-धीरे ऊपर जाता है, लेकिन रेजिस्टेंस के पास संभल कर रहिएगा। बात करते हैं BANKNIFTY की। BANKNIFTY शुरू में अगर आप गौर करेंगे तो BANKNIFTY क्या हो रहा था, NIFTY तो धीरे-धीरे ऊपर जा रहा था, लेकिन BANKNIFTY इस रेंज में रुका हुआ था। अगर आप गौर करें तो BANKNIFTY इस रेंज में रुका हुआ था और काफी देर तक, आप देखिए जरा, मार्केट को जब आप समझ लेंगे ना तो मार्केट बिल्कुल भी मुश्किल होता नहीं है। देखिए मार्केट यहाँ पर कितनी देर तक रुका है, आप कैंडल अगर गिनेंगे one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, seventeen candle ने ब्रेक किया और पंद्रह मिनट की एक कैंडल है तो सिक्सटीन कैंडल का मतलब हो गया three hours. Three hours market एक रेंज में फंसा था। अगर मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक करता तो सेल किया जा सकता था, ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो बाई किया जा सकता है। और यहाँ से चौंतीस हजार नौ सौ से मार्केट ने एक रैली दी पैंतीस हजार एक सौ पचास की, मतलब ढाई सौ पॉइंट की रैली आपको मिली है। तो यहाँ पर एक अच्छा बाई बनता था। तो आपको ये देखना होगा कि मार्केट किस तरह से मूव कर रहा है। यहाँ पर भी देखिए काफ़ी देर तक मार्केट क्या था, एक रेंज में था। रेंज के बाद आप एंट्री इसमें कर सकते हो। अब कल के लिए क्या सिनारियो बनता है उसको देखते हैं। कल के लिए बिल्कुल सिंपल एक सिनारियो है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर मार्केट को आप समझेंगे ना तो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है। बस होता क्या है कि आप लोग थोड़ा सा जल्दबाजी करते हैं। इसको मैं बना देता हूँ और आगे तक बना देता हूँ, ये ठीक है ना। तो मार्केट में ये एक ट्रेंड लाइन है, ठीक है ना। इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और अब यहाँ पर पहुंच रहा है पांच बार। पांच बार मार्केट इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर कल मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली एक बाइंग बनती है जो मार्केट को ऊपर की तरफ ले जाएगी। और ऊपर की तरफ ले जाएगी तो कहाँ तक ले जाएगी वो भी मैं आपको बता दूं, अगर आप समझेंगे तो। आपको टारगेट भी मैं बता देता हूं बड़े ध्यान से। पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट और एसएल जो आपका रहेगा वो रहेगा ये वाला।
ठीक है ना। अब आपको बताइए क्या मुश्किल है कल के लिए ट्रेड करने में? मुझे नहीं लगता कि आपको मुश्किल होना चाहिए। अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है, first target, second target, third target. First target 35,327, second target 35,545 और थर्ड टारगेट 35,717 111। ये आपके लिए तीनों टारगेट हैं। और ये क्या हो गया आपका, बाई हो गया। अगर मार्केट इससे टकरा कर वापस लौटता है, ठीक है ना, तो अगर आप डेढ़ सौ पॉइंट के लिए, डेढ़ सौ पॉइंट के लिए ट्रेड करना चाहते हो तो यहाँ पर आप एक सेल कर सकते हो। जैसे मार्केट यहाँ पर रिस्पेक्ट करके नीचे आया है, यहाँ पर रिस्पेक्ट करके नीचे आया है, यहाँ पर रिस्पेक्ट करके नीचे आया, यहाँ पे आप सेल कर सकते हो। नहीं तो सेल आप करिएगा इसके नीचे, इसके नीचे सेल करोगे। ये आपका थर्टी फोर एट हंड्रेड, दो सौ पॉइंट का टारगेट। इसके बाद थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड, ये आपका पहला टारगेट, 34,800, ये दूसरा टारगेट 34,600। अब बताइए मार्केट क्या मुश्किल है? बिल्कुल मुश्किल नहीं है। बस मुश्किल कहाँ होगा, जब आप कहीं बीच में फंस जाओगे, इधर कहीं फंस जाओगे, इधर कहीं फंस जाओगे, आप बीच में ट्रेड ले लोगे। बीच में ट्रेड नहीं लेना है, या तो सपोर्ट के पास लेना है या फिर रेजिस्टेंस के पास लेना है, वहां पर स्टॉप लॉस छोटा होता है। तो ये कल के लिए आपका BANKNIFTY हो गया। अब बात कर लेते हैं CRUDE OIL की। ये CRUDE OIL है, मैंने आपको बताया था, एक रेजिस्टेंस बताया था, अगर आप गौर करेंगे मैंने आपसे कहा था कि जब मार्केट इसके ऊपर निकलेगा तो मार्केट में एक अपवर्ड मूव आएगा, राइट। अब मार्केट में ये एक सीधा सीधा रेजिस्टेंस है, ठीक है ना, और यहाँ पर आपको एक ट्रेंड लाइन मिलेगी, यहाँ पर आपको एक ट्रेंड लाइन मिलेगी। इस ट्रेंड लाइन को आप ध्यान दीजिए, राइट। अब आप बताइए मार्केट में ट्रेड लेना बिल्कुल भी आसान है। अब मार्केट इस जगह पे खड़ा है, जो लोग यहाँ पे ट्रेड ले लेंगे वो क्या होंगे, ट्रैप हो जाएंगे। जो लोग यहाँ पे ले लेंगे ट्रेड वो लोग ट्रैप हो जाएंगे। ट्रेड आपको कहाँ लेना है, इसके ऊपर अगर वॉल्यूम के साथ ब्रेक देता है और एक बुलिश कैंडल यहाँ पे फॉर्म होती है, इसके हाई के ऊपर आप बाई कर सकते हो। यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, बाई। अगर यहाँ से जैसे यहाँ पर रिस्पेक्ट किया, यहाँ पर रिस्पेक्ट किया, यहाँ पर रिस्पेक्ट किया, यहाँ पर रिस्पेक्ट किया, रिस्पेक्ट करके वापस आ रहा, एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ एक क्या बनता है, सेल बनता है। टारगेट क्या होगा, ये वाला आपका पहला टारगेट, इसको भी ब्रेक कर देता है, ये आपका दूसरा टारगेट, राइट। तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और अगर ऊपर की तरफ जाता है, स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करते जाइए, स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करते जाएंगे, आपको आगे की स्थिति पता चलती जाएगी। जहां तक मार्केट आपको प्रॉफिट दे वहां तक आप प्रॉफिट ले सकते हो। बात करते हैं COPPER की। ये देखिए, कल जो चीज़ मैंने ड्रॉ की थी वही हुआ कि नहीं हुआ। जो लोग लगातार वीडियो देख रहे हैं, नहीं देखा है तो पीछे जाके वीडियो देख लीजिए कल का। यहाँ पर मैंने कहीं वीडियो बनाया था और ये मार्केट देखिए इसको रेजिस्टेंस लेकर नीचे आया। मैंने कहा था पहला टारगेट ये, इसके बाद जब इस सप्लाई और डिमांड जोन होता है एक्चुअली में, तो यहाँ पर क्या है, मैंने कहा था कि यहाँ आपको कोई भी ट्रेड नहीं करना है, ये पूरा का पूरा एक डिमांड जोन है। अगर ये डिमांड जोन के नीचे निकल जाता है, अगर ये डिमांड जोन के नीचे निकल जाता है, अब मार्केट कहाँ है, यहाँ पे। अब आप में से यहाँ पे या तो आप बाई कर लेंगे या फिर आप सेल कर देंगे। दोनों लोग क्या हो जाएंगे, ट्रैप हो जाएंगे, दोनों लोग ट्रैप हो जाएंगे। क्योंकि जब तक मार्केट में एक फ्रेश डायरेक्शन ना दिखे कभी भी एंट्री नहीं करना चाहिए। और ज़्यादातर लोग नुकसान सिर्फ इसीलिए उठाते हैं, वो कहीं पर भी घुस जाते हैं मार्केट में। वही नहीं करना है आपको, वही नहीं करना है। अब आप क्या करेंगे, यहाँ तो मैंने जोन बना रखा है, तो इस जोन में तो आपको वैसे भी ट्रेड नहीं करना है। ट्रेड अब आप कैसे करेंगे, जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं निकलता है, इसके पास ट्रेंड लाइन है, इसके ऊपर नहीं निकलता है, आप शांति से बैठिए, उसके बाद बाई करिए। मार्केट इसको ब्रेक करता है और नीचे जैसे ये क्लोजिंग दे दी, इसके बाद जो अगली कैंडल इसको ब्रेक करेगी वहां पे आप सेल कर सकते हो। ठीक है ना, जरूरी थोड़ी है कि COPPER में ही ट्रेड करो, COPPER है, क्रूड है, NATURALGAS है, गोल्ड है, SILVER है, किसी में भी ट्रेड करिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये आपके COPPER के लिए हो गया। बात कर लेते हैं NATURALGAS की। NATURALGAS में मैंने आपको साफ साफ लाइंस बना के पहले से दी हुई हैं। यहाँ पर मार्केट अभी भी इसको रिस्पेक्ट करके ऊपर जा रहा है, यहाँ पे भी काफ़ी इसने समय बिताया, इसको पहली बार ब्रेक किया था तब से लगातार क्या है ये ऊपर है। अब मार्केट में मुझे पता नहीं क्यों लेकिन आभास हो रहा है कि मार्केट को नीचे जाना चाहिए। अब मार्केट सुप्रीम है, ऊपर जा सकता है, तो आपका प्रिडिक्शन काम नहीं आता है। आपको ये देखना है कि मार्केट प्राइस एक्शन क्या बना रहा है। आज मार्केट यहाँ खुला, इस तरह से इसने एम टाइप का पैटर्न बनाया, पैटर्न बनाने के बाद ये नीचे गया, इसको इस समय ये <clears throat> retest करने आ रहा है। रिटेस्ट के बाद यहाँ से एक सेलिंग बनती है, राइट, यहाँ पर एक सेलिंग बनती है और टारगेट आपका ये रहेगा, यानी 230.30 जहां पर मार्केट चल रहा है वहां पर एक सेलिंग बनती है।
ठीक है, और 227.80 का आपका टारगेट बनता है। और एक चीज़ और याद रखिए, आज थर्सडे है, थर्सडे को क्या होगा, इन्वेंट्री आती है, ठीक है ना। इन्वेंट्री आने की वजह से मार्केट में इन्वेंट्री के पहले कोई बहुत बड़ा मूवमेंट आने वाला नहीं है। इन्वेंट्री के बाद डिसाइड होगा कि मार्केट का डायरेक्शन क्या हो सकता है। डायरेक्शन फिलहाल सेल साइड में लग रहा है, लेकिन अगर इन्वेंट्री अच्छी आ गई तो मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है। तो इन्वेंट्री आने के बाद ही इसमें आज ट्रेड करिएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को बार-बार बताने की कोशिश करता हूँ और उम्मीद है कि आप लोग सीख रहे होंगे और धीरे-धीरे आप इसको सीख जाएंगे। SILVER की बात करते हैं। SILVER में हमने आपको एक बिल्कुल सही सपोर्ट जोन दिया था। इस सपोर्ट जोन के बाद मार्केट क्या है, एक रेंज में चल रहा है। मार्केट एक रेंज में। जिन लोगों ने ये रैली ले ली है, ये रैली पकड़ ली है, जब मैंने कहा था कि यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है, ये रैली मिल चुकी है आपको। अब ज़रूरी नहीं है कि आप बार-बार इसमें घुसो। मार्केट क्या है, एक रेंज में चल रहा है, ठीक है ना। यहाँ से यहाँ तक सुबह से खुला है, 100-200 पॉइंट की रेंज में मार्केट मूव कर रहा है। <clears throat> यहाँ पे अभी आपको बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है। ट्रेड कहाँ करोगे आप, उस चीज़ को समझ लो। एक आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लीजिए, ये वाली, ठीक है ना। जब तक मार्केट इसके नीचे है आप सेल साइड में रहेंगे, मार्केट इसके ऊपर निकल जाएगा आप बाई साइड में रहेंगे। अगर ऊपर निकलता है बाई साइड में आप आते हैं तो ये आपका टारगेट रहेगा, नीचे आता है सेल साइड में तो ये आपका टारगेट रहेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। नमस्कार दोस्तों।